नमस्कार दोस्तो उपाध्या लर्निंग कंसेप्ट में आपका स्वागत है बेसिक कैलकुलेशन की इस सीरीज का आज पार्ट सेवन है अगर आपने पिछले पार्ट नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है तो आज हम जो सीखेंगे वो क्यूब रूट स सकते हैं चार एक्जांपल मैंने आपके सामने लिख रखें आप इनका अंसर ना जैसे मैं लिखूंगा ऐसे आप भी दे दोगे यह 22 का है यह आप यूनिट प्लेस चेक करोगे और आगे से देखोगे आप कहोगे कि यह 25 का है अगर आप इसकी बात करोगे तो यह 36 का है इस मैं आपको गारणटी देता हूं कि आप भी इतनी आअसानी से ही लिख पाओगे maximum आप सेकेंड का समय लोगे 4 से 5 सेकेंड का यह maximum टाइम बता रहा हूं लेखने मिःंसर ठीक है बस उसके लिए आपको concept समझने की जरूरत है concept एक बार समझ लिया सम मामला fit हो जाता है तो देखो मैंने आपके सामने कुछ numbers लिखे हैं और कुछ cubes लिखे हैं देखो ये क्या है numbers हैं मेरे और ये मेरे cubes हैं अगर आप इसको देखते हो कि 1 का cube 1 होता है 2 का 8 होता है 3 का 27 4 का 64 5 का 125 6 का 216 7 का 343 8 का 512 9 का 729 और 10 का 1000 इससे आगे भी आप ले जा सकते हो अगर आपको बड़े की जरूरत है तो इसके बाद मैं अगर मैं यहां देखता हूँ यूनिट प्लेस की बात कर रहा हूँ है किसकी यूनिट प्लेस की देखो ये solve तो ऐसे होंगे जैसे कल आपने square किये थे लेकिन square से ये कहीं ज़्यादा आसान है अगर आप इनको देखते हो तो देखो 1 का unit place 1 है और 4 का unit place 4 है 5 का unit place यानि एकाई का अंक 5 है 6 का एकाई का अंक 6 है और 9 का एकाई का अंक 9 है और कल आपको याद होगा कि 2, 3, 7, 8 ये ऐसे नंबर थे जो एकाई के अंक पर आ रहे थे तो परफेक्ट नहीं बना रहे थे तो एक बात ध्यान रखना अगर आप 2 का देख रहे हो तो 2 का एकाई का अंक क्या आ रहा है 8 2 का मैंने 8 लगा दिया और 8 का कितना रहा है 2 एसे ही 3 का कितना रहा है 7 और 7 का कितना रहा है 3 तो यहाँ सबसे बड़ी बात यह है कि आपको यह चेक नहीं करना कि प्रतेक के 2 डिजिट आ रहे हैं यहाँ प्रतेकाई का आँक जो है वो फिक्स है उस पे वही आंसर फिक्स होगा अगर यह है तो इनका यही रहेगा 2 है तो 8 हो जाएगा 8 है तो 2 हो जाएगा 3 है तो 7 हो जाएगा 7 है तो 3 हो जाएगा बात के लिए रुई मैं आपके सामने कुछ एक्जामपल लिख रहा हूँ तो आप अगर यहां देखोगी कि इस बार 3 की pairing की जाती है 3-3-3 digit के pair बनाए जाते हैं और इधर से ही बनाए जाते हैं बचे हुई को एक अलग pair बना लो ये 3 digit का एक pair बना लिए ये अलग बना लिए अचा आपको पता है कि अगर 1 का अंक 8 है तो मेरा answer क्या होगा 1 का ग्रण आठ है तो आठ वाले का क्या है तो यहां मैंने तू लिख दिया यानि यह जो तीन का पेर है इसकी जगे आगया डू अब आप से तैन को चेक करो कि यह किस क्यूं की लाइन की नजर में आ रहा है क्यूं के बीच में तो आप देखोगे यह तू और थ्री इक यूं के बीच में आ रहा है जिनके बीच में आता है उन में से छोटा नंबर लेते हैं यह हमने स्कॉयर में भी किया था तो इसका छोटा नंबर क्या जाएगा टू यहां से मैंने टू ले लिया यही मेरा अंसर है 15625 अब देखो यूनिट अगर यूनिट दिजिट 5 है एकाई कांक 5 है तो मेरा आंसर तो 5 होगा बात केलियर हुई अब यह तीन के पेर के स्थान पे तो 5 आ गया अब पंधरे को चेक करो कि पंधरे कहा जाएगा 15 आप देख रहे हो तो फिर से 2 और 3 के बीच में ही लाई कर रहा है तो जब 2 और 3 के बीच में लाई कर रहा है उन में से हम छोटा नंबर पिक करते हैं तो इसकी जगह क्या आ जाएगा यह 2 आ जाएगा 25 यही मेरा आंसर है 25 इसके बाद में अगर आप इसके पेरिंग की बा पेर को चेक करो कि यह कहां लाई कर रहा है आपने चेक किया कि यह पेर आपका 27 और 64 यानि तीन और 4 के बीच में लाई कर रहा है तीन और 4 के बीच में लाई कर रहा है जिनके बीच में लाई करता है जिनके बीच में यह नमबर आता है उनमें से छोटे वाले नमबर को लेते ह यानि यहां पर क्या आ जाएगा मेरा 3 आ जाएगा इस वाले 46 की जाएगा और आंसर मेरा 36 हो गया इसके बाद मैं यह मैं चेक करता हूँ पेरिंग की तीन का पेर बनाया चार किसका होता है चार चार का ही होता है और यह 85 कहा लाई कर रहा है तो चार और पांच के बीच में लाई कर रहा है तो जिनके बीच में लाई करता है उनमें से छोटा नमबर उठाते हैं तो आपने यहां भी चार लिख लिया यही आपका अंसर है बास समझ में आई इसके बाद और एक्जामपल देखिए और देखिए यह तीन एक्जामपल अब देखो यहां पे फिर से हम पेरिंग करेंगे तो यह 6 का क्या होता है यूनिट प्लेज 6 ही होता है 175 पांच और 6 के बीच में लाई कर रहा है जिनके बीच में लाई करता है उनमें से छोटा नमबर लेते हैं तो 56 अब आप इसको देखिए आपको पता है जिसका यूनिट प्लेज 3 है तो उसका क्या होता है 7 तो इसका तो 7 आजाएगा 300 चेक कर लो तो 6 और 7 के बीच में लाई कर रहा है उनमें से छोटे वाले नमबर को पिक अप कर लो इसकी जगे अच्छे आजाएगा तो आंसर कितना हो जाएगा 67 इसके बाद में पेरिंग कर लो अब आपको पता है कि 9 तो 9 का यह होता है और 493 आपको पता है कि 7 और 8 के बीच में लाई कर रहा है तो जिनके बीच में है उनमें से छोटा ले लिया तो यहाँ 7 हो गया नोट कर लीजिया अंसर 79 और देखिए यह तीन एक्जम्पल यहाँ जब आप इनको देखोगे तो फिर से पेरिंग और पेरिंग में आपको पता है कि 9 अगर यूनिट प्लेस है तो इस वाले पेर के नीचे तो 9 आ जाएगा 704 कहा लाई कर रहा है 8 और 9 के बीच में लाई कर रहा है उनमेंसे छोटा नमबर उठालो तो यह इस वाले पेर के नीचे 8 आ जाएगा तो 89 आपका अंसर होगा 7 है तो यूनिट प्लेस क्या हो जाएगा 3 हो जाएगा 3 का 7 और 7 का 3 होता है 804 कहा लाइए करता है 804,9 اور 10 के बीच में लाइए कर रहा है तो इस वाले पेर की जगह क्या आजाएगा 9 अब आप इस के लिए देखिये तो 3 फिर से 7 का हो जाएगा और इस वाले पेर की जगह तो 7 आ गया अब ये वाला पेर देखो को कहां लाई कर रहा है साथ और आठ के बीच में लाई कर रहा है साथ और आठ जिसके बीच में लाई करता है उन्हें से छोटा नमबर लेते हैं तो यहां भी मेरा सेवन आ जाएगा तो यह आंसर किसने का हो जाएगा 77 का बात के लिए हुई देखे और यहां बड़े एक्जाम्पल देख लीजिए दो को तीन का तो मैंने एक पेर बना दिया बच्चा हुआ जितना नंबर है वो सब एक पेर में चला जाएगा ये सब का सब एक पेर में चला जाएगा अब यहां देखो फूर्त ओ फूर्त नांसर आता है अब ये 1124 कहा लाई कर रहा है ये 10 और 11 के बीच में लाई कर रहा है 10 और 11 के बीच में लाई कर रहा है इसका मतलब छोटा नमबर पिक अप करना है छोटा नमबर मेरा क्या आ जाएगा भाई 10 क्योंकि ये 10 का है तो ये 104 मेरा अंसर आ गया अब ये अगर आप इसको देखते हो तो देखो नौ का जिसका यूनिट प्लेस नौ है उसका आंसर भी नौ रहेगा और ये 1295 फिर से 10 और 11 के बीच में लाई कर रहा है तो इस में से भी आप 10 पिक कर सकते हो क्योंकि छोटा नंबर ही उठाना है आंसर कितना होगे 109 तो इसका आंसर क्या था 104 और इसका आंसर क्या था 109 तो आप से मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ये अच्छी तरीके से समझ पाए होगे अगर आपको 14, 15, 16 तक का याद है मैं आपसे यही कहूँगा कि 20 तक तो क्यूब याद कर लें ताकि कि देखी कितना लंबा नंबर अगर आप 20 तक याद कर ले तो तो कितनी आसानी से निकाल पाओगे ठीक है अब आप इन मैं से मैं कुछ एक्जामपल आपके सामने लिख रहा हूँ उनका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में करना है ठीक है आप लिस्ट देख लिजे तो यह 5 एक्जामपल है इनके आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में करोगे और यह भी बताओगे कि आपने क करें, सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर जरूर किया करें, सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को जरूर दबालें, ताकि कि आपको मेरी नोटिफिकेशन मिल जाए और मैं वीडियो पर डे डाल रहा हूं और अभी आने वाले समय में ये एक दिन में दो वीडियो तीन वीडियो चलेंगी ठीक है क्योंकि अभी ये शुडू हुआ है तो थोड़ा सा समय लग रहा है आप बिल्कुल पेसंस रखिए अर्थमेटिक के चैप्टर्स भी